हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे Learning Group चैनल पे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 18 अगस्त को हुए assistant Engineering civil के पेपर वन को। 18 अगस्त को ये पेपर HPPSC द्वारा लिया गया है। Hindi और इंग्लिश के पार्ट को इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। नेक्स्ट पार्ट में हम जीके से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन्हें डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं Hindi के क्वेश्चन फर्स्ट से। 16 नंबर का ये क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द का विकल्प है। आपके पास शब्द दिया है गोरैया। गोरैया को कैसे लिखा जाता है शुद्ध शब्द में, वो आपको बताना है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। सेकंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सारंग का समानार्थी नहीं है? समानार्थी नहीं पूछा हुआ है, ध्यान रखना है क्वेश्चन को। सारंग का पर्यायवाची शब्द होता है हिरण। तो देखिए हिरण तो ऑप्शन से कट हो गया क्योंकि ये पर्यायवाची होता है। समानार्थी शब्द की बात करें तो सारंग के समानार्थी शब्द होते हैं शेर, पंचमुखी, बनराज, मृगराज, महावीर, सर्प, ये सभी सारंग के समानार्थी शब्द हैं। गाय जो है वो समानार्थी शब्द नहीं होता है। तो बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। गाय के समानार्थी शब्द की बात करें तो गाय को गो, धेनु, सुरभि भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महाराणा प्रताप ने सोने चांदी के बर्तन को छूना बंद कर दिया। रेखांकित पद संज्ञा का भेद बताइए। यहाँ पे जो रेखांकित पद है वो है सोना चांदी। सोने चांदी के बर्तन को महाराणा प्रताप जी ने छूना बंद कर दिया, ये पूरा वाक्य है। सोना चांदी ये जातिवाचक संज्ञा का भेद है। सी ऑप्शन जो है इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह शब्द चुनिए जो उपसर्ग को भिन्नता के कारण अन्य सभी विकल्पों से भिन्न है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, इनमें से आपको बताना है किस ऑप्शन का उपसर्ग जो है वो अन्य तीन से भिन्न है। अपयश की बात करें तो इसमें उपसर्ग होता है अप। अपच की बात करें तो इसमें अ उपसर्ग होता है। अपमान में अगेन अप उपसर्ग होता है। अपहरण में भी उपसर्ग होता है अप। तो यहाँ पे भिन्न उपसर्ग है अपयच का, तो बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। रिलेटेड सभी के उपसर्ग भी आपको याद रखने हैं। कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन जो है ये पूछा जाता है कि इस शब्द का उपसर्ग क्या है। उपसर्ग क्या होते हैं? जो शब्द के आगे लगाए जाते हैं, किसी शब्द के आगे लगने वाले भाग को उपसर्ग कहते हैं। प्रत्यय जो है शब्द के लास्ट में लगाया जाता है। ट्वेंटियथ क्वेश्चन है, विनय का विशेषण रूप है। विनय का विशेषण रूप है विनीत। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में तत्पुरुष समास का उदाहरण है। तत्पुरुष समास, पहले तो आपको पता होना चाहिए कि तत्पुरुष समास क्या होता है। तत्पुरुष समास की परिभाषा पता होनी चाहिए। परिभाषा तत्पुरुष समास की होती है जिसमें उत्तर पद जो है वो प्रधान होता है, उत्तर पद। या फिर शॉर्ट में इसको आप ऐसे याद रखेंगे कि दोनों पदों के मध्य जो है कारक लगाया जाता है। जब भी आप किसी शब्द का विग्रह करेंगे, जब भी आपको शब्द दिया जाता है, समास के बारे में पूछा जाता है, तो सबसे पहले समास विग्रह करना है। अगर समास विग्रह में दोनों पदों के बीच कारक आ रहा है तो उसमें तत्पुरुष समास होगा। चलिए वन बाई वन सभी ऑप्शंस को देख लेते हैं, फिर हमें क्लेरिफाई हो जाएगा। जैसे फर्स्ट ऑप्शन में लब कुश दिया है, इसका अगर समास विग्रह करें तो लब और कुश होता है, इसके बीच जो है वो और आ रहा है, और आपको पता है जब भी दो पदों के बीच और आता है उसमें द्वंद्व समास होता है। द्वंद्व समास बहुत ही इजी है, जब दो पदों के बीच और शब्द आए तो वो द्वंद्व समास होता है। पंचानन, पंचानन का समास विग्रह करें तो इसका समास विग्रह होता है पांच हैं आनन जिसके, पांच आनन है जिसके, ये शंकर को डिनोट करता है समास, और ये बहुव्रीहि समास है। बहुव्रीहि समास कौन सा होता है? जो किसी अन्य विशेष अर्थ की ओर संकेत करता है उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। तो ये बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। सी ऑप्शन है यथा समय, इसका समास विग्रह होता है समय के अनुसार, और ये समास है अव्ययीभाव। डी ऑप्शन देखिए देश प्रेम, इसका समास विग्रह करेंगे तो समास विग्रह आएगा देश के लिए प्रेम। यहाँ पे दोनों पदों के बीच के लिए आ रहा है, के लिए, के लिए जब भी दोनों पदों के बीच कोई कारक आता है तो वो तत्पुरुष समास होता है, इसीलिए डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा। तत्पुरुष समास का उदाहरण है देश प्रेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है गूंगे का गुड़ का अर्थ व्यक्त करने वाले विकल्प को चुनिए। गूंगे का अर्थ, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी अवर्णनीय अनुभव। सी ऑप्शन जो है इसका सही उत्तर है। हमें निंदा से बचना चाहिए, इस वाक्य में विधेय पहचानिए। पहले पता होना चाहिए विधेय होता क्या है, अगर यही पता नहीं होगा तो आप क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। विधेय जो है क्रिया का वर्णन करता है, ये बताता है कि विषय क्या करता है। विषय को छोड़कर सब कुछ विधेय के अंदर आता है। वाक्य को देखें जब तो वाक्य में लिखा हुआ है हमें निंदा से बचना चाहिए, यहाँ पे विषय है हमें, और यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि निंदा से बचना चाहिए, तो क्रिया क्या है? निंदा से बचना। तो विषय को छोड़कर सभी शब्द जो हैं विधेय में शामिल होते हैं, तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा, निंदा से बचना चाहिए। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में संयुक्त वाक्य का विकल्प चुनिए। संयुक्त वाक्य क्या होता है? जो दो वाक्यों को जोड़े उसे संयुक्त वाक्य कहा जाता है। चलिए वन बाई वन देख लेते हैं कौन सा सही ऑप्शन है। फर्स्ट है शेर के दिखाई देते ही सब डर गए, इनमें दो वाक्यों के जुड़ने का कोई भी संकेत नहीं है। जो ही शेर दिखाई दिया सब डर गए, ये भी कैंसिल आउट होता है। शेर दिखाई दिया और सब डर गए, यहाँ देखिए दो वाक्यों को जोड़ा गया है और से, तो सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। डी में देखिए जब शेर दिखाई दिया तब सब डर गए, तो डी भी ऑप्शन नहीं होगा, सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है मधुर वचन कही कही परितोषी जनु कुमिंदनी कौमुदी पोषी, इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? इन पंक्तियों में उत्प्रेक्षा अलंकार है, बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। उत्प्रेक्षा अलंकार क्या होता है? जहां पर उपमेय में उपमान होने की संभावना या फिर कल्पना की जाए वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। उपमेय क्या होता है? उपमेय जिसकी उपमा दी जाए, उपम मीन्स जिसकी कंपैरिजन किसी दूसरी चीज से किया जाए उसे उपमेय कहते हैं। और उपमान क्या होता है? जिसके साथ तुलना की जा रही है उसे उपमान कहते हैं। तो जहां पे उपमेय में उपमान होने की संभावना हो या कल्पना हो वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इजी ट्रिक से कैसे याद रखेंगे उत्प्रेक्षा अलंकार में? यहाँ पे जब भी आपको किसी किन्हीं भी पंक्तियों में जनु, मनु, इब, मानो, ऐसे शब्द दिखाई दें, ये चारों आपने याद रखने हैं, ऐसे शब्द दिखाई दें तो मींस इस उन पंक्तियों में उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। यहाँ देखिए, यहाँ पे जनु शब्द आया है, इससे भी पता चल रहा है कि उत्प्रेक्षा अलंकार यहाँ पे है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the option which can replace the underline word without changing the meaning. Underline word को आपने चेंज करना है और इसका मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। सेंटेंस है those days I felt really fettered by the routine job. Fettered को रिप्लेस किया जाएगा रिस्ट्रेंड से। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। Choose the correct passive form of the following sentence है I gave them everything that they wanted. इसका आपको पैसिव फॉर्म जो है फाइंड आउट करनी है, तो इसमें सी ऑप्शन सही होगा, everything that they wanted was given to them by me. Option इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। नेक्स्ट है point out the incorrect sentence. ये आपके पास फोर ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से आपको इनकोरेक्ट सेंटेंस बताना है, तो ए ऑप्शन जो है वो इनकोरेक्ट सेंटेंस है। Next choose the correct indirect form of the following sentence क्या है? Deepa said to Salma where have you kept the books before leaving home. Sign of interrogation question कर रही है, तो दीपा आस्क्ड सलमा हो जाएगा। ए और बी दोनों में सेम है, सी कैंसिल हो जाएगा, डी, इन तीनों में से कोई भी हो सकते हैं। वेयर she has, हैज नहीं होगा यहाँ पे, हैव चेंज हो जाएगा हैड में, तो where she had kept the books before leaving home. B option जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है choose the correct option to complete the statement. Statement को कंप्लीट करने वाला सही ऑप्शन आपको चूज करना है। Anaya is a misanthropist as she. Misanthropist उन्हें कहा जाता है जो लोगों को जनरली पसंद नहीं करते हैं, तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा, डिसलाइक्स पीपल इन जनरल। उन्हें वन वर्ड में मिसएंथ्रोपिस्ट कहा जाता है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the option which can replace the following sentence. पूरे सेंटेंस को जो चेंज कर सके उस ऑप्शन को आप चूज करेंगे। She is too tired to walk further, इसको रिप्लेस करेगा option A, she is so tired so that she can't walk further. Next है करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है to complete the statement. Statement क्या है आपके पास? To clip one's wing means to lessen one's power. D option जो है इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट देखिए choose an appropriate option to complete the conversation. Mother कुछ पूछ रही है जिसका आंसर जो है शीतल ने दिया है don't worry I am perfectly all right now. तो जब पूछा जाता है कि आप कैसा फील कर रहे हो या आप कैसे हो तभी ये आंसर दिया जाता है, तो इसमें डी ऑप्शन जो है सही आंसर होगा। Next choose the correct question tag. Question tag आपको सही चूज करना है। You are not suppose to say this. Four option में से बी ऑप्शन सही होगा, are you. You are not suppose to say this are you, ये सही स्टेटमेंट होगी। नेक्स्ट थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन है arrange the following jumbles part into the meaningful sentence. Read कर लेते हैं इन पार्ट्स को। Are necessary but also at peace and order, not just in our own country, the international level. तो इसमें अरेंजमेंट किस तरह से होगी?
Peace and order are necessary not just in our own country but also the international level. तो ये जो अरेंजमेंट है वो सही सेंटेंस जो है, मीनिंगफुल सेंटेंस जो है वो बना रही है। तो ये ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में, सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहे, हेल्पफुल रहे, आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प करे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.